भगवान शिव जी की हर प्रतिमा में उनके मस्तक पर एक आख दिखाई देती है इसे बोलिनात जी की तिसरी आखे भी कहते है भगवान शिव के मस्तक पर तिसरी आखे इसलिए उन्हें त्रिलोचन भी कहा जाता है वैसे क्या आप जानते है कि शिव जी की ये तिसरी आखे कै इसे मिली इस घटेना के पीछे एक कहानी है जिसमें शीव जी की तिसरी आग का रहस्य और मात्व दोनों पता चलता है तो कहानी इस तरह की है ये एक समय की बात है भगवान सीव जीक्यालास परवत पर बैठ कर तपस्या कर रहे थे तभी देवी परवती माता आई देवी परवती माता को मजाग सुझा और उन्होंने अपने दोनों हाथों से अपने पती यानि शीव जी की आखो को ढख लिया दिवी पर्वती माता को जरा भी अंदाजा नहीं था कि उनके इस छोटे से मज्याक का क्या परिनाम होने वाला है जैसे ही पर्वती माता जी ने भगवन शीव की आखों को ढखा वैसे ही इस पुरी स्रिष्टी में अंधेरा सचा गया सभी लोग अंधेरे से घवरा उठे शीव जी से लोग को कि यह हालत छूप नहीं सकी और उन्होंने अपने मस्तक पर एक आख उत्पन कर ली भगवन शीव जी की तिसरी आखे खुलते ही सारे लोकों में उजाला हो गया तब से शीव जी की तिसरी आखों को प्रकास और उर्जा का प्रतिक माना जाने लगा भगवान शीव जी इस घटना के बाद परवती जी को बताते है कि उनकी दो आखे प्रिसिश्ट्री का पालन हार है और तिसरी आख प्रलै का कारण सास्त्रों में भी कहा गया है कि जब भी भगवान शिव अपनी तिसरी आखे खोलेंगे तब संसार को विनास का सामना करना होगा तो ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीस कमन करके हमें जरूर बताए महसूस करके तो देखा काशी विश्वनत हर पल मेरे साथ है दिखते नहीं कहीं लेकिन सर पर उन्हीं का हाथ है ये जो वर्ड मैंने कहा इसका बस यही मतलब है आप अपनी इच्छा नुशार कोई भी निर्ने लेने के लिए तयार है मतलब है आजाद है लेकिन आप ओ निर्नियों के परिनाम से मुक्त नहीं है तब तक के लिए बस इतना ही हमारे साथ हमेशा बने रहे जैहिन जै भारत